मशुर संगीतकार जुबीन नौटियाल आज हरिद्वार पहुंचे जहां गायक जुबीन और प्रड्यूजर सुमित अदलक्खा ने नील धारत अटस्थित श्री दक्षन काली मंदर पहुंच कर महामंडलेश्वर कैलाशनंद ब्रहमचारी से आशिरवाद प्राप्त किया। इस दोरान कैलाशनंद ब्रहमचारी ने मा के चुनरी और नारियल भेट कर उजवल भविशे की कामना करते हुए आशिरवाद प्रदान किया। इस मौके पर जुबीन नौटियाल द्वारा गाय गये भजन श्रीकृष्ण गोवंद हरे मुरादी की सीडी का भी विमोचन कि इस मौके पर जुबीन नौटियाल ने कहा कि वो गुरुजी से आशिरवाद लेने के लिए यहां आए हैं। वहीं कैलाशानन्द ब्रहमचारी ने कहा कि गायक जुबीन नौटियाल ने सिनेमा जगत में एक अलग पहचान बनाई है और उत्राखंड का मान बढ़ाया है। उन्होंने कहा कि भारतिय गीत संगीत अन्य देशों के लोगों को भी प्रभावित करता है। जब शिवतांडव आप गाएंगे तो पूरी दुनिया उसको सुनेगा, पूरी दुनिया उसे स्विकार करेगा। पूरी दुनिया और मुझे लगता है महादेव न इश्ली आज आपको काली मंदीर में भुलाया, मां न इश्ली आपको काली मंदीर में भुलाया। कि आपके दोराशिव्त आंडव इस्तोत्रम पूरी दुनिया को स्रवन करने को एक अफसर मिलेगा, स्रवन करने को मिलेगा, सुनने को मिलेगा और लोग उसे सुन सकते हैं, गा सकते हैं, याद कर सकते हैं, क्योंकि रथ गजेंद्र तोरंग युक्ताम, लक्ष्मिम सदैव श बता दें कि कैलाशानन्द ब्रहमचारी से हुई चडचा की जुबीन नौटियाल जल्द ही साथ मिलकर शिवतांडव गाएंगे और कुम्भु मेले से पहले आपके बीच में शिवतांडव को पेश कर दिया जाएगा पंजाब के स्री टीवी के लिए हर दौर से सतीश गुजराल की रिपोर्ट